सबसे पहले बात करेंगे ZOMATO लिमिटेड के बारे में। सवा परसेंट की गिरावट स्टॉक में आज हुई है। हालांकि दो सौ अस्सी रुपये का इसने बावन वीक हाई बनाया था। पिछले छः महीने में ZOMATO में अच्छी खासी 63% तक की तेजी देखने को मिली है। शानदार कंपनी ने रिटर्न कमा कर दिए हैं। एक साल में 190% के रिटर्न इसने दिए हैं। यहाँ पर भी अच्छा खासा मोमेंटम है और लिस्टिंग के बाद से अब तक अगर देखें तो करीब 100% से ज़्यादा की इसमें तेज़ी देखने को मिली। ZOMATO में फाइनली वो खबर आ चुकी है जिसको लेकर काफ़ी दिनों से खबरें चल रही थी। खबर है ZOMATO बाई कर रहा है पेटीएम का मूवी टिकटिंग का जो बिजनेस है, 2048 करोड़ रुपए में ये डील देखने को मिल रही है। तो इसको लेकर फाइनली अप्रूवल मिल चुका है। तो इस वजह से कल 197 कम्युनिकेशन यानी पेटीएम का स्टॉक भी फोकस में रहेगा। ZOMATO के बोर्ड की तरफ से अप्रूवल दे दिया गया है इस एक्विजिशन से रिलेटेड। तो अच्छी खबर है खासतौर पर ZOMATO के लिए और पेटीएम को लेकर भी ये बड़ा अपडेट है। तो दोनों के शेयरों पर कल के दिन इस खबर का असर देखने को मिल जाएगा। आरती ड्रग्स सवा परसेंट की तेजी के साथ ये स्टॉक भी क्लोज हुआ है। कल के दिन ये कंपनी भी बाजार के फोकस में रही क्योंकि अभी लेट नाइट अनाउंसमेंट हुआ है। 26 अगस्त यानी मंडे को ये कंपनी अपनी बोर्ड की मीटिंग करने वाली है, जिसमें कंपनी बायबैक पर विचार करने वाली है, बायबैक का अनाउंसमेंट करने वाली है। इस वजह से आरती ड्रग्स के शेयरों में हम लोगों को कल पॉजिटिव मोमेंटम भी देखने को मिल सकता है, क्योंकि बायबैक जो होता है वो करंट प्राइस से ऊपरी प्राइस पर ही होता है। इस वजह से शेयरों में तेजी के चांसेस ज़्यादा देखने को मिल जाते हैं। तो आरती ड्रग्स इसको भी कल आप अपने फोकस में कल के दिन रख सकते हैं। जेन टेक्नोलॉजी में आज 5% का अपर सर्किट रहा। इस स्टॉक को हम लगातार दो सौ रुपये से फॉलो करते आ रहे हैं। स्टॉक अब अठारह सौ रुपये के आसपास पहुंच चुका है। पिछले छः महीने में ही इसने 121% का रिटर्न दिया है। एक साल में इसमें 120% के रिटर्न देखने को मिले। पाँच साल में देख सकते हैं 3300% की इसने ज़बरदस्त तेज़ी दिखाई है। अच्छा मोमेंटम रहा है इस स्टॉक में। इसको लेकर भी फाइनली अब हमें एक खबर देखने को मिल रही है। कंपनी 800 करोड़ रुपए का फंड रेज कर रही है क्यूआईपी के जरिए। जो प्राइस रखा गया है क्यूआईपी का वो दोस्तों 1601 रुपये का प्राइस रखा गया, यानी कि इस प्राइस पर जेन टेक्नोलॉजी 800 करोड़ रुपए का शेयर बेच रही है, फंड रेज कर रही है। तो ये एक अपडेट जेन टेक्नोलॉजी की तरफ से आया है। तो बड़ी खबर है, इसकी वजह से शेयरों के ऊपर भी रिएक्शन रहेगा। BEML 2% की तेज़ी आज के दिन इस कंपनी में देखने को मिली। इसको लेकर भी एक अच्छी खबर सामने आ रही है। खबर है कि BEML ने साइन किया है MOU Malaysia SMH rail के साथ में, जिसके जरिए मेट्रो रोलिंग और ग्रो जो हम लोग को रेल से रिलेटेड बिजनेस देखने को मिलने वाला है, वहाँ पर दोस्तों कंपनी काम करेगी। मैन्युफैक्चरिंग से रिलेटेड हम लोग को न्यूज़ देखने को मिले तो अच्छी खबर है खास तौर पर BEML के शेयर होल्डरों के लिए। तो कल इस शेयर को भी चाहें तो फोकस में रख सकते हैं। IREDA।
आज के दिन लाल निशान में ये स्टॉक हमें देखने को मिला। इरेडा को लेकर भी एक बड़ा अनाउंसमेंट हुआ है। 29 अगस्त को इस कंपनी की बोर्ड की मीटिंग होने वाली है, जिसमें इरेडा दोस्तों फंड रेजिंग करेगा, एफपीओ लाएंगे, साढ़े चार हज़ार करोड़ रुपए का फंड रेज होने वाला है। तो 29 अगस्त को ये काफ़ी बड़ी खबर देखने को मिलेगी। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है दोस्तों, एनबीएफसी है और किसी भी एनबीएफसी हो या बैंक हो उसके लिए फंड काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है। तो फंड रेज कर रही है कंपनी तो इसका मतलब है कि इसका बिजनेस आगे चल के और भी एक्सपेंड होने वाला है। तो ये एक अच्छी खबर इसके लिए साबित हो सकती है। कल्याण ज्वेलर्स आज करीब ढाई परसेंट की तेज़ी के साथ क्लोज हुआ है। कल्याण ज्वेलर्स को लेकर एक हमें अच्छी खबर देखने को मिल रही है। खबर यह है कि प्रमोटर ने अपनी हिस्सेदारी इसके अंदर इंक्रीज की है। बेचा कौन है दोस्तों, ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। हाईडेल इन्वेस्टमेंट ने करीब 2.36% हिस्सेदारी बेची है प्रमोटर को। 1300 करोड़ रुपए में ये हम लोग को डील देखने को मिले। अब जो इस कंपनी के हमें प्रमोटर देखने को मिल रहे हैं, यानी कि अगर देखा जाए तिरकर सीतारामन, इन्होंने परचेज़ किया है पाँच सौ पैंतीस रुपये पर शेयर के हिसाब से 1300 करोड़ रुपए के शेयर इन्होंने ये खरीदे हैं। इनकी हिस्सेदारी यानी प्रमोटर की हिस्सेदारी अब 62.95% हो चुकी है, जो पहले 60.59% के आसपास थी। तो अच्छी खबर हम लोग बोल सकते हैं कल्याण ज्वेलर्स के लिए, प्रमोटर ही अपनी हिस्सेदारी को खरीद रहा है तो कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट अपडेट है। पीजीएचएल यानी कि Procter and Gamble health limited की बात करेंगे, इसके ऊपर भी चाहें तो आप नज़र रख सकते हैं। इसको लेकर खबर आई है, कंपनी के रिजल्ट आए हैं। रिजल्ट अगर देखें दोस्तों कंपनी के तो ठीक ठाक नंबर हम लोग बोल सकते हैं। सेल्स देखें कंपनी की 277 करोड़ रुपए की रही है, 5% का डिक्लाइन है। वहीं अगर देखें दोस्तों कंपनी का प्रॉफिट बिफोर एक्सेप्शनल आइटम की बात करें तो ये 43 करोड़ के आसपास है, इसमें भी 3% के आसपास का हमें डिक्लाइन देखने को मिल रहा है, यानी कि नंबर दबाव में है, प्रेशर वाले हैं। ADANI WILMAR में आज 10% का अपर सर्किट लगा, 24 लाख शेयरों की 5 बड़ी ब्लॉक डील इसमें हुई है। ADANI WILMAR को लेकर कुछ बड़ी रिपोर्ट्स भी आ रही हैं, इसके टारगेट भी बताए जा रहे हैं कि साढ़े चार सौ रुपये के ऊपर ये स्टॉक जा सकता है।
क्या?
अडानी एंटरप्राइज से रिलेटेड दोस्तों हम लोग एक जो न्यूज़ देखने को मिली थी, जिसमें से इसकी एफएमसीजी कारोबार वाली कंपनी का मर्जर ADANI WILMAR से रिलेटेड देखने को मिल रहा था, उसको उसकी वजह से भी इसके शेयरों में अच्छी खासी खरीदारी सामने आ रही है। होनासा कंज्यूमर को लेकर एक अच्छा डेवलपमेंट है, एक अच्छी खबर हम लोग बोल सकते हैं। खबर यह है कि मामा अर्थ को दोस्तों सत्तावन करोड़ रुपए का एक फ़ाइन से रिलेटेड खबर थी, जिसको लेकर दिल्ली हाई कोर्ट ने कंपनी के पक्ष में ही दोस्तों ऑर्डर दिया है। तो ये कहीं ना कहीं एक अच्छी खबर है मामा अर्थ के लिए, इस वजह से शेयर फोकस में रहने वाला है। न्यूक्लियस सॉफ्टवेयर एक्सपोर्ट में आज के दिन भी सात परसेंट की तेजी रही। पिछले पाँच दिन में स्टॉक थर्टी वन परसेंट की तेजी दिखा चुका है, क्योंकि इस कंपनी में बायबैक होने वाला है और ये बायबैक कल के दिन होगा, कल अनाउंसमेंट होने वाला है। कंपनी की बोर्ड की मीटिंग है। स्टॉक ने आज के दिन अच्छा खासा पंद्रह सौ चौहत्तर का हाई बना, हालांकि इसका रिकॉर्ड हाई अट्ठारह सौ बाईस रुपये पर शेयर के आसपास है। पिछले एक महीने में स्टॉक फ्लैट रहा है क्योंकि ऊपरी लेवल से काफ़ी गिरावट हुई थी और अब निचले लेवल से अच्छी खासी इसने रिकवरी भी दिखाई है। CDSL को भी कल फोकस में रखेंगे क्योंकि कल दोस्तों जो भी इस कंपनी में खरीदारी करेंगे वो वन इस टू वन के रेशो के बोनस के लिए एलिजिबल रहेंगे क्योंकि 23 अगस्त को इसकी एक्स डेट देखने को मिल रही है। इनके अलावा आरबीएनएल के ऊपर फोकस रखेंगे, इसको लेकर भी एक अपडेट देखने को मिल रहा है। आरबीएनएल ने एमओयू साइन किया है धाया माजू इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ में। एशियन मार्केट में अपने बिजनेस को एक्सपेंड करने वाला आरबीएनएल, तो ये भी एक अच्छी खबर इस कंपनी के लिए सामने आ रही है। टाटा टेक्नोलॉजी में आज के दिन काफ़ी ज़्यादा उतार चढ़ाव रहा, 1048 का इसने हाई बना, 1050 के आसपास एक रेजिस्टेंस रहेगा। हालांकि थोड़ा वॉल्यूम इस कंपनी में ट्रेडिंग का इंक्रीज हो रहा है क्योंकि काफ़ी दिनों से स्टॉक एक ही रेंज में कंसोलिडेट कर रहा था। 1010 और 970 रुपये की रेंज में ये काफ़ी दिनों से चल रहा था। अब इसमें हमें निचले लेवल से थोड़ी सी रिकवरी देखने को मिली। आईपीओ तो सुपर डुपर हिट था, चौदह सौ रुपये के आसपास हाई बनाया तो उसके बाद इसमें लगातार गिरावट हुई। कंपनी का बिजनेस फ्यूचरिस्टिक है तो इन फ्यूचर इसको काफ़ी बेनिफिट भी मिल जाएगा। बाकी कुछ और स्टॉक हैं जो रोजाना की तरह हम लोग बाजार के फोकस में रखते हैं, जैसे KPI green energy, Suzlon energy, इन शेयरों को भी अपने फोकस में रख सकते हैं। URJA GLOBAL को लेकर काफ़ी क्वेश्चन आ रहे हैं कि क्या इसमें खरीदारी करनी चाहिए। दोस्तों खुद से देख सकते हैं मैक्सिमम का चार्ट इसका 1600% की रिटर्न है, लेकिन बीच बीच में देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा अप डाउन है। पिछले पाँच साल का चार्ट देखिए 1000% की तेजी है, इसलिए 1600% की रिटर्न देखने को मिले। हालांकि एक साल के अंदर इसने 136% का प्रॉफिट दिखाया है। तो URJA GLOBAL दोस्तों अगर रिजल्ट अच्छे दिखाएगा, बिजनेस एक्सपेंड होगा तो शेयर बढ़ेगा, नो डाउट इसमें कोई वैसी बात नहीं है। लेकिन अभी स्टॉक थोड़ा रिस्की है। बाकी कुछ अच्छी कंपनियां मार्केट में उनके ऊपर भी चाहें तो नज़र रख सकते हैं। अमेरिकी बाज़ारों का अगर हाल देखें तो फिलहाल डाउ जोन्स देख सकते हैं 41 पॉइंट की तेज़ी के साथ ट्रेड कर रहे हैं, यानी कि मिला जुला कारोबार हो रहा है। नैस्डैक के अंदर भी करीब 52 पॉइंट की तेज़ी है। तो क्लोजिंग कैसी होती है अमेरिकी बाज़ारों की, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, तो आप इनके ऊपर भी ज़रूर सुबह के समय नज़र रख सकते हैं। अब बात करेंगे एएसएम लिस्ट के बारे में। शॉर्ट टर्म का सर्कुलर है, 22 अगस्त यानी कल से ही लागू होगा। टोटल 12 कंपनियों के ऊपर आज के दिन शॉर्ट टर्म की लिस्ट में एक्शन हुआ है, जिनके नाम पढ़ सकते हैं Agarwal Fortune India, Ambika Agarbatti, Angel One, Edelweiss Financial Service, Godfrey Phillips India, Gujarat Craft Industry, JG Chemicals, Paul Merchant, Radhika Jeweltech, Sky Industry, Tasty White Eatable, Uma Export का नाम है। इनके अलावा 9 स्टॉक बाहर भी निकले हैं शॉर्ट टर्म के एएसएम से, जिनके नाम पढ़ सकते हैं Cargo Trans Maritime, Frontier Spring, Garware Hitech, J A Finance, JM Warranty, Kefin Technology, Photon Capital Advisor, Sakoma Export और स्पोर्ट किंग इंडिया का नाम है।
लॉन्ग टर्म के एएसएम में आठ कंपनियों के ऊपर एक्शन हुआ, इनके भी नाम पढ़ सकते हैं। A P T packaging, C W T limited, J A finance, Murdeshwar ceramics, Optimus Infracom, वहीं पेनावाइट technology, Rajkamal synthetic, Selan exploration technology का नाम है। तीन स्टॉक स्टेज टू में आए हैं जिनके नाम है expo gas container, Shri Lakshmi Saraswati textile, Zodiac J R D M K J का नाम है। इनके अलावा आज कई सारे कंपनियों के सर्किट भी बदले गए, जिनमें पेनावाइट technology, sky industry, interactive financial, टेस्टीवाइट, इनके सर्किट दस परसेंट किए गए हैं। वहीं Palco metals, Parle industry, Triton valves, Mirk electronic, Prithvi exchange India, इन सभी के सर्किट पाँच परसेंट तक किए गए, जिनमें केपीटी इंडस्ट्री का भी नाम है। इनके अलावा और भी लंबी लिस्ट है दोस्तों, देख सकते हैं फोर्टी फोर कंपनियां जिनके सर्किट बदले गए हैं। तो आप चाहें तो वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं। विंसम ब्रेवरीज दो परसेंट का सर्किट इसका भी हुआ है। के कॉरपोरेशन का सर्किट भी दो परसेंट किया गया है। सुप्रीम होल्डिंग हॉस्पिटलिटी का सर्किट पाँच परसेंट तक किया गया है। तो ये सभी स्टॉक काफ़ी पॉपुलर है, जिसकी वजह से इनके शेयरों पर भी रिएक्शन पड़ जाता है। अगेन कहूँगा सारे बदलाव कल से ही होंगे, तो शेयरों के ऊपर भी रिएक्शन कल ही पड़ जाएगा। तो आशा करता हूं दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा लें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों, बाय बाय।